कोरोना वायरस की वैक्सीन की खोज में लगी दुनिया को एक अच्छी खबर मिली है। वैज्ञानिकों ने ऐसे 21 ड्रग्स की पहचान की है जो कोरोना वायरस के प्रतिरूप बनाने, मतलब अपनी संख्या बढ़ाने से रोकने में मददगार है। लैब जांच में इसकी पहचान की गई है। आगे चलकर इनमें से किसी एक या इनके मिश्रण से कोरोना के इलाज के बारे में सोचा जा सकता है। इस पर रिसर्च में कई वैज्ञानिक शामिल हैं। इनमें से कुछ Sanford Burnham Prebys Medical Discovery Institute के हैं जो अमेरिका में है। इसमें कुछ वैज्ञानिक भारतीय मूल के भी हैं। इसका स्टडी नेचर पत्रिका में छपी है। पाया गया कि 21 ड्रग्स वायरस को प्रतिरूप बनाने से ब्लॉक करते हैं। जो ड्रग्स वायरस को प्रतिरूप बनाने से रोकते हैं उनमें 13 पहले ही क्लिनिकल ट्रायल में हैं। पत्रिका में इन ड्रग्स का मिक्स रूप यानी कंपाउंड रूप इस्तेमाल करने की भी बात है। जैसे कहा गया है कि 4 कंपाउंड ऐसे हैं जिसको रेमडेसिविर के साथ मिलाकर यूज किया जा सकता है। रेमडेसिविर को पहले से कोरोना के इलाज में कारगर बताया जा रहा है। इसकी मदद से कोरोना मरीज का रिकवरी टाइम सुधारा था, मतलब मरीज जल्दी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुए। फिलहाल इन 21 कंपाउंड की टेस्टिंग छोटे जानवरों के मॉडल्स पर हो रही है। अगर स्टडी कारगर लगी तो वैज्ञानिक US Food and Drugs Administration से क्लिनिकल ट्रायल की इजाजत मांगेंगे। हर किसी के लिए कारगर नहीं है ये दवा। Burnham Prebys Immunity and Pathogenesis Programme के निदेशक और अध्ययन के वरिष्ठ लेखक ने कहा, रेमडेसिविर अस्पताल में मरीजों के लिए स्वस्थ होने समय को कम करने में सफल साबित हुई है, लेकिन यह दवा हर किसी के लिए कारगर नहीं है। उन्होंने कहा कि सस्ती, प्रभावी और आसानी से उपलब्ध दवाओं को खोजने के लिए तत्परता बनी हुई है जो रेमडेसिविर के उपयोग का पूरक बन सकती है।